एक यूज़र ने पूछा है कि Scratch का जो ये extension है Pen, ये किस काम आता है। Pen जो extension है वो कोई भी स्प्राइट से अगर हम ड्रॉ करवाना चाहें तो हम Pen का extension use कर सकते हैं। आपने शायद इस किस्म का spirograph बनाया होगा। हम Scratch में Pen extension use करके प्रोग्राम लिखेंगे सिमिलर स्पायरोग्राफ्स बनाने के लिए। तो ड्रॉ करने के लिए हम किसी भी स्प्राइट को use कर सकते हैं, पर क्योंकि हम ड्राइंग का प्रोग्राम लिख रहे हैं तो मैं स्प्राइट बदल रहा हूँ। सबसे पहले क्या कहना चाहते हैं कि हम स्प्राइट को x और y 0 0 यानी सेंटर ऑफ द स्टेज में पहुंचाना चाहते हैं। अब हम मोशन पे जा रहे हैं, यहाँ से हम go to x zero y zero ले रहे हैं, यानी कि शुरुआत करो go to x zero y zero. उसके बाद हम Pen के extension में जाके कह रहे हैं Pen डाउन यानी ड्रॉ करना शुरू करो, और वापस हम कह सकते हैं कि मान लो let's say move 50 steps, और हम एक इवेंट का ब्लॉक डाल देते हैं when green flag is clicked. तो हम, हम प्रोग्राम क्या लिख रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा तो स्प्राइट एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो में चली जाएगी, Pen डाउन यानी ड्रॉ करना शुरू कर दो और मूव 50 स्टेप्स। इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो ये हमारी एक लाइन बन गई स्प्राइट में which is equal to 50 units in length. अब अगर हम वापस Pen में जा रहे हैं तो हमारे पास एक है इरेज ऑल, और इसको भी हम असाइन कर देते हैं। तो अगर हम इवेंट्स में जाके मान लो कह देते हैं space bar is clicked, so whenever space bar is clicked erase all. तो मैं अगर ये क्लिक कर रहा हूँ तो जो भी ड्रॉ किया है ये इरेज हो गया। अगर हम इसको फिर से क्लिक करते हैं ग्रीन फ्लैग, तो ये शेप क्या बन गई कि स्प्राइट उस वक्त जिस भी लोकेशन में था उससे ज़ीरो ज़ीरो आते हुए भी, क्योंकि हम उसको कह रहे थे Pen डाउन, तो वो ड्रॉ करते हुए आया। तो हम ये नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि केवल जब वो ज़ीरो ज़ीरो पे आए उसके बाद ड्राइंग शुरू हो। तो हम वापस Pen में जाके यहाँ पे ला रहे हैं Pen अप। तो हम कह रहे हैं कि पहले Pen अप करना यानी ड्रॉ मत करना, बिना ड्रॉ किए हुए ज़ीरो ज़ीरो तक जाना, फिर Pen डाउन करना, एंड let's say इस बार हम डिस्टेंस कर देते हैं 100। तो अब हम क्लियर किया, तो अब हमारे पास स्प्राइट जहाँ पर भी है, अगर हम इसको फिर से करेंगे तो वो ये सेम शेप ड्रॉ कर रहा है। हम देख सकते हैं अगर हम इसको 200 कर, कर देते हैं और फिर इसको ड्रॉ करते हैं तो अब जिस भी लोकेशन में है पहले Pen अप होती है, ड्रॉ करना बंद हो जाता है, फिर वो ज़ीरो ज़ीरो लोकेशन पे जाता है, फिर Pen डाउन होती है यानी ड्रॉ करना शुरू कर देता है, और फिर हम जो भी इंस्ट्रक्शंस देंगे लाइक मूव 100, तो वो मूव 100 स्टेप्स हो रहा है।
अगर हम वापस Pen के ब्लॉक्स में जा रहे हैं तो Pen के ब्लॉक्स में हमने ये देख लिया, स्टैम्प जो है वो क्या है कि हम जब हम स्टैम्प ब्लॉक दबाते हैं तो स्प्राइट जहाँ भी था उसका एक कॉपी बन जाती है, पर ये कॉपी जो है ये बस एक उसका इम्प्रिंट है, इसको हम प्रोग्राम नहीं कर सकते हैं। अगर मैंने फिर स्टैम्प दबाया तो जहाँ भी स्प्राइट था वहाँ पर कॉपी हो गया। तो जो ये इसकी कॉपीज़ बन रही हैं इन ये प्रोग्रामेबल नहीं है। तो हो सकता है स्टैम्प ये जो कमांड है ये कहीं स्पेसिफिकली किसी गेम में काम आ जाए या किसी और जगह काम आ जाए अगर हम एनिमेशन वगैरह बनाना चाहते थे। फिर सेट Pen कलर का मतलब है कि Pen का जो भी कलर है, तो अभी जो हम इसको ये हमारा Pen का कलर ब्लू चल रहा है, पर हम इसको कह सकते थे कि pen up go to zero zero then set the pen colour, और Pen का कलर हम यहाँ मान लो कुछ और कर देते, मान लो रेड कर देते, तो ये हमारा जो है Pen का कलर चेंज हो जाता है। फिर सेट Pen कलर, फिर चेंज Pen कलर, जैसा लुक्स में होता है कि जिस जितना भी हम यहाँ पे नंबर डालेंगे उसके हिसाब से Pen का कलर चेंज हो जाएगा। फिर ये एक और सेट Pen कलर है, पर इसमें हमारे पास एक ड्रॉप डाउन है जिसमें और भी ऑप्शंस मिलती हैं, सैचुरेशन, ब्राइटनेस, ट्रांसपेरेंसी। तो एक्चुअली आप Scratch में Pen का extension use करके बहुत अच्छी drawings बना सकते हैं just by changing the colour, saturation, brightness, transparency, ये पैरामीटर्स चेंज करते हुए। तो नेक्स्ट हमारा है चेंज Pen साइज। तो Pen साइज पहले हम सेट करते हैं, तो set pen size to whatever number जो भी हम यहाँ कह रहे हैं, तो हम कह रहे हैं कि go to zero zero and set the pen size to let's say three. तो अब अगर मैंने इसको दबाया तो ये मोटी लाइन हो गई। अगर मैंने कहा set pen size to ten तो ये और मोटी लाइन हो गई, और अगर set pen size to one तो Pen सेट Pen साइज है कितना Pen का साइज हो। Change change pen size is कि जितना भी Pen साइज है उससे प्लस वन या जितना भी नंबर आप डालोगे उससे वो बढ़ता चला जाएगा। तो अब हमें जब Pen extension के प्रोग्रामिंग ब्लॉक समझ में आ गए हैं तो लेट्स मेक सम शेप। तो हमने यहाँ पर कहा कि मान लो हम अब बना रहे हैं कि हंड्रेड स्टेप्स मूव करना, फिर हंड्रेड स्टेप्स ज़ीरो ज़ीरो से हंड्रेड स्टेप्स ड्रॉ हुआ। फिर हम मोशन में जाके अब हम कह रहे हैं कि जिस भी लोकेशन पे आए हो वहाँ से turn, let's say turn left 90 degrees and then move another 100 steps. तो अगर हम इसको क्लियर करके ये प्रोग्राम रन कर रहे हैं तो हमारे पास Pen ज़ीरो ज़ीरो से शुरू हुई, हंड्रेड, हंड्रेड पर आके 90 डिग्री मुड़ी। तो इस तरीके से ये हम इसको टर्न करा करा के इसमें नई शेप्स बना सकते हैं। पर एक चीज़ और जो यहाँ डालनी ज़रूरी है बिफोर it starts drawing कि जब ये पेन शुरू हो तो ये किस डायरेक्शन में पॉइंट कर रही हो। तो हम चाहते हैं कि पेन जब शुरू हो तो वो 90 डिग्रीज पॉइंट कर रही हो। तो इसके लिए हम वापस यहाँ पे जाके ये जो कमांड है पॉइंट इन डायरेक्शन 90 ये भी सेट कर देते हैं कि जब हम ग्रीन फ्लैग प्रेस करेंगे तो बिना ड्रॉ किए हुए पेन जो है वो ज़ीरो ज़ीरो पोजीशन पे जाएगी और 90 पे कर रही होगी, यानी कि इस डायरेक्शन में पॉइंट कर रही होगी। तो अब अगर हम इसको टेस्ट करते हैं तो यही शेप जो है ये बन गई है, पर ये डालने की वजह से अब हमारे पास कंट्रोल है कि कहाँ से शुरू होगी और एग्जैक्टली हमें पता है कि जब 90 डिग्री टर्न करेगी तो पेन किस एंगल को फेस कर रही होगी। अब अगर हम यहाँ जाकर इसको हम रिपीट करते हैं तो जैसा आप देख रहे हो क्लियर करके तो हमारा ये एक स्क्वायर बन रहा है, क्योंकि हम क्या इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि पेन अप करके ज़ीरो ज़ीरो पे आना 90 फेस करना और फिर पेन का साइज़ जो है वो वन करना, पेन का कलर रेड करना, फिर pen down hundred steps move करना, यानी हंड्रेड स्टेप्स यहाँ टर्न 90 डिग्रीज, फिर हंड्रेड स्टेप्स टर्न 90 डिग्रीज, फिर हंड्रेड स्टेप्स, फिर टर्न 90 डिग्रीज, हंड्रेड स्टेप्स, तो हमारा ये स्क्वायर बन गया। अब ऑफ कोर्स यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये जो सेम एक ही कमांड है जो हम चार बार रिपीट कर रहे हैं, तो उसके बदले एलिगेंट इसको तरीका क्या है कि हम कंट्रोल में जाके इसको एक लूप में डाल देते हैं कि जो मूव हंड्रेड स्टेप्स है और 90 डिग्री टर्न है इसको फोर टाइम्स रिपीट कर देना। तो अगर अब मैं इसको क्लियर कर रहा हूँ, इसको डिलीट कर देते हैं, तो ये हमारे पास स्क्वायर बन गया। अब ये स्क्वायर बन के पेन यहाँ पर है। Spirograph बनाने के लिए अगर हम कहें कि पेन जो है ये यहाँ से थोड़ी सी मूव हो जाए और फिर एक और स्क्वायर बन जाए, तो ये करने के लिए हम वापस मोशन में जा रहे हैं और हम कह रहे हैं जब पहला स्क्वायर बन जाएगा, यानी ये जो लूप था ये कंप्लीट हो गया, पहली, पहला स्क्वायर बन गया, तो टेन स्टेप्स मूव करना और उसके बाद ये जो पूरा प्रोग्राम है स्क्वायर बनाने का इसी को रिपीट कर देना। तो हम वापस कंट्रोल में जाके इसको रिपीट कर, कर देते हैं। तो let's say two times. तो अब अगर हम रिजल्ट देखते हैं तो हमारे पास दो स्क्वायर आ गए। और इसी तरीके से ये जो अगर हम इसको बढ़ा देते हैं, इसको हम अगर टेन कह देते हैं, तो इसको अगर एग्जीक्यूट करते हैं तो हमारे पास दस स्क्वायर बन गए हैं। अब इस शेप को थोड़ा और इंटरेस्टिंग और Spirograph टाइप बनाने के लिए हमें करना क्या है कि हम कहना चाहते हैं कि जब फर्स्ट शेप बन जाए तो स्प्राइट टेन स्टेप्स तो मूव करे, प्लस वो थोड़ी एंगल जो हम यहाँ बता रहे थे वो थोड़ा सा चेंज हो जाए और फिर नेक्स्ट बने, फिर एंगल चेंज हो जाए, फिर नेक्स्ट बने, फिर एंगल चेंज हो जाए, नेक्स्ट बने, इस तरीके से। तो हम मोशन में जाके इसको यहाँ पर एक सेम यहाँ पे टर्न करा देते हैं कि turn may be 25 degrees and अगर अब इस, इसको दोबारा रन करते हैं तो अब हमारा spirograph टाइप की शेप हमारे को मिल रही है। हम इसके अगर ये नंबर ऑफ़ रिपीट्स बढ़ा देते हैं, लेट्स से इसको हम 15 कर देते हैं, तो हमारे को एक बढ़िया spirograph की शेप मिल रही है। और हम इसको इसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग बना सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर जाकर Pen के ब्लॉक्स में जाके हम कहें कि जब पहला स्क्वायर बन जाए जिस भी कलर का, उसके बाद Pen का जो कलर है change pen colour by ten, तो पहला स्क्वायर बनेगा, फिर जो सेकंड स्क्वायर बनने से पहले कलर भी बदल जाएगा। तो अब अगर हम इसको क्लियर करके, तो हमारे पास अब ये बहुत इंटरेस्टिंग spirograph बन रहा है। और अगर हम इसमें ये जो मूव नंबर ऑफ स्टेप्स था ये डिटरमिन करता है कि जो भी शेप है उसकी टोटल एक साइज़, उस पॉलीगन की एक साइज़ की लेंथ कितनी है। तो अगर मैं इसको कम कर देता हूँ 50 और फिर से चला देता हूँ तो मेरे पास अब एक और शेप बन गई जो कि हमारे spirograph को और कॉम्प्लेक्स बना देती है। तो इस तरीके से आप Pen extension को use करते हुए शेप्स बना सकते हैं और बहुत किस्म की ड्राइंग बना सकते हैं। ये एक एग्जाम्पल था spirograph का। अगले वीडियो में हम spirograph में यूज़र को कंट्रोल दे देंगे कि वो जो भी पॉलीगन ड्रॉ करना चाहता है उसकी कितनी साइज हो और उसका कितना साइज़ हो।